Aam Aadmi Party के मुखिया Arvind Kejriwal की गिरफ्तारी पर उनके पुराने मित्र कवि Kumar Vishwas ने Kejriwal को गजब आईना दिखाया है। आपके मुखिया की गिरफ्तारी पर एक तरफ तो पार्टी में खलबली मची हुई है और पार्टी के नेता विरोध प्रदर्शन की बात कर रहे हैं, तो वहीं Kumar Vishwas ने आपकी बोलती बंद कर दी है। दोस्तों, Arvind Kejriwal भारतीय राजनीति का ऐसा नाम जो बहुत तेजी से भारत की राजनीति का धुरी बना, लेकिन जितनी तेजी से वो भारतीय राजनीति के धुरी बने उतनी ही तेजी से वो रसातल पर भी पहुंचे और कहीं ना कहीं देश की राजनीति में एक ऐसा चरित्र बन गए जो आए तो थे देश की राजनीति से भ्रष्टाचार को खत्म करने, लेकिन देखते ही देखते पूरी पार्टी भ्रष्टाचार में लिप्त दिखने लगी और लोगों को यकीन ही नहीं हुआ कि ये व्यक्ति जो देश की राजनीति से भ्रष्टाचार को खत्म करना चाहता था वो खुद ही भ्रष्टाचार के मामले में जेल चला गया। दरअसल राजनीति की चकाचौंध ने Kejriwal साहब को पूरी तरह से त्रस्त करके रख दिया और जो Kejriwal कहते थे कि हम देश की राजनीति से भ्रष्टाचार को पूरी तरह से खत्म करना चाहते हैं, आज वो पूरी तरह से भ्रष्टाचार में लिप्त दिख रहे हैं। Kejriwal ने सत्ता के नशे में चूर होकर या कह लीजिए कि वो खुद के आगे किसी को कुछ नहीं मानते हुए ही अपने पुराने साथियों को पीछे छोड़ दिया या ऐसा हालात बना दिए गए कि Kejriwal साहब के पुराने साथी उनका साथ छोड़कर चले गए, जिसमें सबसे चौंकाने वाला नाम था Kumar Vishwas का। वहीं अब Kejriwal की गिरफ्तारी के बाद Kumar Vishwas ने बड़ी बात कह दी है। क्या कुछ कहा है Kumar Vishwas ने, बताते हैं आपको इस रिपोर्ट में। दरअसल दिल्ली के मुख्यमंत्री Arvind Kejriwal की शराब नीति से जुड़े मनी लॉन्ड्रिंग मामले में गिरफ्तारी को लेकर कवि Kumar Vishwas ने प्रतिक्रिया दी है। Kejriwal की गिरफ्तारी के बाद Kumar Vishwas ने अपने सोशल मीडिया अकाउंट एक्स पर भगवान को माथा टेकते हुए एक तस्वीर शेयर की। इस तस्वीर को शेयर कर उन्होंने एक्स पर पोस्ट करते हुए लिखा कि कर्म प्रधान विश्व रचि राखा, जो जस करही सो तस फल चाखा। Kumar Vishwas ने Aam Aadmi Party के राष्ट्रीय संयोजक Arvind Kejriwal पर रामचरितमानस की चौपाई के जरिए निशाना साधा। दरअसल गुरुवार रात Kejriwal को ED ने उनके आवास से गिरफ्तार कर दिया। उससे पहले दिल्ली High Court ने Kejriwal को किसी कार्रवाई से राहत देने से मना कर दिया था। इसके कुछ घंटे बाद ही केंद्रीय जांच एजेंसी ने उन्हें गिरफ्तार कर लिया। उन्हें शुक्रवार 22 मार्च 2024 को धन शोधन निवारण अधिनियम विशेष अदालत में पेश किया जाएगा। वहीं इस बीच आपके नेता आतिशी ने कहा है कि Kejriwal जेल से ही सरकार चलाएंगे। दिल्ली सरकार में मंत्री आतिशी ने कहा है कि Kejriwal मुख्यमंत्री पद पर बने रहेंगे और अपनी गिरफ्तारी के बाद जरूरी पड़ने पर जेल से सरकार चलाएंगे। उन्होंने ये भी कहा कि हमने Supreme Court का दरवाजा खटखटाया है। दिल्ली सरकार में मंत्री आतिशी ने कहा है कि Kejriwal मुख्यमंत्री पद पर बने रहेंगे, जबकि एक वक्त था जब Kejriwal विपक्षी नेताओं से इसलिए इस्तीफा मांगते थे क्योंकि उन पर भ्रष्टाचार के आरोप लगे हुए थे। Kejriwal का कहना था कि अगर किसी व्यक्ति पर भ्रष्टाचार के आरोप लगे तो उसे तुरंत इस्तीफा दे देना चाहिए, लेकिन अब जब खुद की बारी आई है तो वो इस्तीफा देने से भाग रहे हैं। Kejriwal की ये पुरानी आदत है, वो यू टर्न ले लेते हैं। पहले वो ED से भाग रहे थे और अब वो इस्तीफा देने से भाग रहे हैं। लेकिन अब Kejriwal एक्सपोज हो गए हैं। देश के लोगों ने देख लिया है कि कैसे एक नेता जो अपने आप को कट्टर ईमानदार कहता था, आज वो भ्रष्टाचार में लिप्त दिख रहा है।
Bureau report, OMH news.
और भी वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं।